दोस्तों नमस्कार आप देख रहे हैं पोल्टार्ट में हूँ सन्तोस पांडे उत्तरप्रेज की राजधानी लखनों में हूँ है इस दिनों लखनों में लगातार प्रयात भी जारी है आप तो खबरे दिखाएं जाएं उन बातों पर चर्चा हो जिन पर आप चाहते हैं सुनना और तमजना आपकी बड़ी खबर यह है कि उत्रप्रेज में एक पूर वाईपियस अधिकारी को गिरफ़तार किया गया है उसका जो गुन जाएं लेकि उन पर कोई कारवाई नहीं हुई इस बात को यहीं रखते हैं सरकार ने चाह्ट किया है उस पर हम चल्चा नहीं करेंगे लेकिन अमिताब ठाकूर जो पूर आइपियस हैं सरकार भिर गए हैं उनका कहना था कि जो उनके अधिकार अगर पूलिस से बाहर जाए तो चीजों को ठीक हो जाएंगी लेकिन अम्दाब ठाकून ने कहा थो उन्हें अंदाजा नहीं है कि अगर वो बाहर जाएंगे तो चीजें और ज़्यादा उठेंगी और चीजों पर सवाल उठेंगे अम्ताब ठाकूर की पस्रेश जिस तरीके से आज थाने विजाकर किस सवाल किया है वह इस बात को दर्सा रहा है कि अम्ताब ठाकूर पूरी तरह से सरकार से लड़ने के लिए तयार है अम्ताब ठाकूर ने एक अधिकारी पर हमला भी बोला उसे भी दिखाया जा रहा है एक तरफ मीडिया यह दिखाना चाहती थी, अमधाब ठाकूर के साथ गलत हो रहा है, तरक दूसरी तरफ मीडिया यह भी दिखाना चाह रहाए थी, कि मीडिया के लोगों को अम्दाब ठाकूर ने समय भले दियाने के लिए पुलिस अधिकारी होते हुए उन्होंने कुलिस वाले पर थपड़ जड़ दिया अम्दाब ठाकूर जिसतरी भूंक्या में सामने आ रहे हैं माना जा रहा है काने वाले दिनों में अम्ताब ठाकूर सारकार के लिए और मुसीवतें खड़ी कर सकते हैं लगातार मुने कई बड़े अधिकारियों के बारे में लिखा है बड़े बड़े अधिकारियों के बारे में चर्चाएं की है अमतार थाकूर वही हैं जो कभी मुलायविक की आवाज को टेप करके मार्केट मिला दिये थे वही अमतार थाकूर हैं जो योगी आतना से सीटक कर ले रहे हैं वही अमतार थाकूर हैं जो जवालिया रेटायर किये गए लेकिन अम्ताब ठाकुर को हमने दो दिन पहले इंटर्वेम में जब पूशा था कि आपका क्या रविया है आप क्या चाहते हैं उन्होंने कहा वो डीजीपी बढ़ना चाहते थे जिससे पुलिस के लोगों के लिए काम करते हैं अम्ताब ठाकुर लगातार इस बात का जिक्रेवी कर रहे हैं कि उन्हें गिरवतार किया गया है परशान किया जा रहा है उन्होंने आज यह कहा था कि वो अपनी पार्टी की भोशा करेंगे उसका नामधिकार सेना रखना चाहते हैं यह प्रस्तावित है उन्होंने लोगों के उपर छोड़ा है कि वो चाहित उसे रख सकते हैं लेकिन अमिदाब ठाकूर को यह बात पता नहीं थी कि बहुत जब उनके पर पुलिसी करवाई करने आएगी उनके घर पर फोज पहुंचती है उनने ले जाती है हना कि अमिदाब ठाकूर के सामने है विपक्समें समावधी पार्टी के राश्टी इत्रक्ष मुलायम सिंग यादू के बेटे अखले श्यादों ने भी अम्ताब ठाकूर के बारे में ट्वीच कर दिया है और यहीं से कहान युदू सरे बोल पर जा रही है क्या अमधाब ठाकुर समालवादी पार्टी जॉएं करेंगे अमधाब ठाकुर क्या करेंगे इन तबाम समालों का जबाब अभी सामने नहीं है लेकिन लगणव से लगातार हमारी रिक्पोट जारी है अमधाब ठाकुर की उन बातों पर चर्चा होती रहेगी जिसे आम ने देखा है सुना है उनके पूरे इंटर्व्यू को देखने के लिए हमारा यूट्यूप चनल लगातार देखते रहिए तब तक भन्ने बाद जैन जैवाराइब